हाय एवरीवन, सो यहाँ बात कर लेते हैं आईबीएम के बारे में। तो देखो आईबीएम में काफ़ी लोगों को कुछ कंफ्यूजन हो रही है, तो मैं क्लियर कर देता हूँ। देखो जब आप इसमें अप्लाई करोगे ना, अप्लाई करने के बाद ये वाली hiring जो मैंने बताई थी, ये एक डायरेक्ट टेस्ट hiring है। ओके, सो उसके बाद अप्लाई करने के बाद बेसिकली क्या होगा ना, आपको सबसे पहले कुछ मेल्स रिसीव होंगे। मैं आपको सारी चीज़ें शो कर देता हूँ। तो सबसे पहले आपको देखो कुछ ऐसा मेल रिसीव होता है that you have submitted your IBM application. Okay, ये वाला मेल सबमिट होने के कुछ ही देर बाद आपको एक और मेल रिसीव होगा और उस मेल में आपको ये चीज़ बताई जाएगी कि आपको एक कोडिंग असेसमेंट मिलेगा। अब उस कोडिंग असेसमेंट के लिए यहाँ पर एक अकोमोडेशन फॉर्म है जो फिल करना मैंडेटरी है। तो इसमें अगर आप डिसेबल पर्सन हो then only you choose yes option, otherwise no वाला ऑप्शन आपको चूज करना है। ओके, ये वाला फॉर्म फिल करने के बाद जैसे ही आप इस वाले फॉर्म को फिल कर दोगे तो आपको 10 से 20 मिनट बाद यहाँ पर एक मेल और देखने को मिलेगा। आप जैसे देख सकते हो मुझे लगभग 20 मिनट बाद ही मेल रिसीव हो गया। That is your coding assessment. अब talking about this coding assessment, तो इस कोडिंग असेसमेंट में क्या होता है बेसिकली, तो आप अपन क्लिक करके देख सकते हैं इसमें, और मैं आपको इसको भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये देखो back end developer India standard वाली hiring है और इसमें 45 मिनट्स का आपका यहाँ पर टाइम रहेगा। दो कोडिंग क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, 45 मिनट्स दो कोडिंग क्वेश्चंस। और अगर आप हैकर रैंक प्लेटफॉर्म से अगर आप चित परिचित नहीं हो तो आपको क्या करना है, ट्राई सैंपल टेस्ट पे पहले क्लिक कर लो। सैंपल टेस्ट आप देख देख लो, जैसे इसमें दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, लेट्स सी कि क्या क्वेश्चन है। लाइक फिज बस देख लेते हैं अपन। सो, ये क्वेश्चन आ चुका है। अब देखो अगर आप इस प्लेटफॉर्म से चित परिचित नहीं हो तो आपको बता देता हूँ, ऊपर से आप अपनी लैंग्वेज चूज कर सकते हो जिसमें भी आप कोड करना चाहो। जैसे सपोज अगर आपको सी प्लस प्लस फोर्टीन में कोड करना है तो आप इसको चूज कर सकते हो। फिर बीच में एक फंक्शन आ जाता है जहाँ पर आपको इसको कंप्लीट करना होता है। क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है पूरा। अगर आप एडिशनल लाइब्रेरीज वगैरह इंक्लूड करना चाहो तो यहाँ से कर सकते हो। यहाँ पर नीचे अपन का टेस्ट सब कुछ शो होता है कि कहाँ पे क्या टेस्ट केसेस हैं। अगर आप अपनी कुछ कस्टम इनपुट्स डाल के चीज़ों को जज करना चाहते हो, जैसे कि लाइक कस्टम इनपुट में आप वो चीज़ डाल सकते हो। जैसे सपोज आपको ये टेस्ट करना है कि अ, अगर आपने सपोज 15 डाला तो 15 डालने पर आपका आउटपुट कैसा वर्क कर रहा है, तो आप यहाँ पर वैल्यू एंटर कर सकते हो जो भी टेस्ट पे आप टेस्ट केस रन करना चाहते हो। देन टेस्ट रिजल्ट्स में आपके पूरे रिजल्ट शो कर देगा। अगर आप यहाँ पर लिखे हुए कोड को रन करना चाहते हो तो यहाँ से आप अपने रन कोड को रन कर सकते हो। अगर आप टेस्ट केस को अ, अ, मतलब रन करके चेक करना चाहते हो तो आप रन टेस्ट केस कर सकते हो। अगर आपको सबमिट करना हो अपने क्वेश्चन का सॉल्यूशन तो आप सबमिट पर क्लिक कर सकते हो। तो ये पूरा होता है। एक बार अ, अगर हैकर रैंक पे कोडिंग नहीं करा है तो एक बार सैंपल ये वाला टेस्ट देके एक बार इसको पूरा ट्राई कर लेना। बाकी बात करते हैं इसके कोडिंग के क्वेश्चंस का लेवल। तो कोडिंग के क्वेश्चन का जो लेवल होगा उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो क्या प्रिपेयर करके जाना है, इसके वैसे ऑलरेडी काफी सारे क्वेश्चंस काफी सारे ग्रुप्स पे आ रखे हैं, तो उसका मैं आपको एक बार लेवल डिस्कस कर देता हूँ, किस लेवल के क्वेश्चंस पूछ रहे हैं तो उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। देखो जो आईबीएम के कोडिंग का क्वेश्चन का लेवल है, इसमें जनरली आपको डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स के जो मतलब जो बेसिक आपके डीएसए वाले क्वेश्चंस हैं वो आपको देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। मतलब आपको कैसे क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं, आपको देखने को मिल रहे हैं एल्गोरिथमिक क्वेश्चन। एल्गोरिथमिक मतलब जहां पर एडिशनल ऐसा कुछ डेटा स्ट्रक्चर वगैरह का यूज ना हो, बल्कि आपको कुछ डेटा पर ही कुछ मैनिपुलेशन करके आपको कुछ काम करना पड़ता है। क्वेश्चन का जो लेवल है वो मीडियम है और 45 मिनट में इसको सॉल्व करना है। दूसरी बात, काफी लोग टेस्ट दे रहे हैं तो एक बात याद रखना, जो बंदा इस क्वेश्चन को जितनी जल्दी सॉल्व करेगा इन दो क्वेश्चंस को, उसको उतना एडवांटेज मिलेगा। एक बात और क्लियर कर देता हूं, तो हैकर रैंक में क्या होता है, जैसे कि सपोज 15 टेस्ट केस दिए हैं, ठीक है, 15 टेस्ट केस दिए हैं जिसपे आपने रन करके अपने कोड को सबमिट कर दिया, ठीक है, सबमिट कर दिया 15 टेस्ट केस पे। एक बात याद रखना, जब भी आप हैकर रैंक पे कोई टेस्ट दे रहे हो तो ये 15 टेस्ट केस आपको शो हो रहे हैं, ठीक है। आपके कोड सबमिट होने के बाद हैकर रैंक में कोई भी एज केसेस इंक्लूड नहीं होते हैं, आपका कोड पीछे रन करता है, एल्गोरिथम रन करती है जिसमें 10 से 15 हिडन केसेस पे भी जो आपका कोड है वो रन करता है। इस बात को आप थोड़ा सा याद रखना कि पीछे भी तो कुछ 10 से 15 केसेस होते हैं, तो अगर आप सोच रहे हो कि एज केसेस वगैरह अगर मिसिंग आउट हैं तो कृपया उनको करके भी इंक्लूड कर दो, ठीक है, एज केस वगैरह भी हैंडल कर देना इसमें, ठीक। तो ये मेरी जानकारी थी और मीडियम लेवल के क्वेश्चन है। I hope मैंने क्लियर कर दिया होगा आईबीएम का सारा कुछ सिनेरियो आपके सामने। तो thank you so much for watching.